अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, सबसे पहली जो खबर आ रही है, fewer than 1400 evacuee from Afghanistan still Qatar base US general से। साथियों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि अफगानिस्तान के बीच में काफ़ी दोस्तों वहाँ पे जो लड़ाई चल रहा है जिस तालिबान अफगानिस्तान के बीच में, तो बहुत सारे अफगा-, अफगानी जो है पूरी दुनिया, पूरी दुनिया में जा रहे हैं, छोड़ छोड़ कर जा रहे हैं। तो दोस्तों यूनाइटेड स्टेट की तरफ से बताया गया है करीब करीब सत्तावन हज़ार अफगानी को दोस्तों कतर में वहाँ पे लाया जा चुका है। और दोस्तों अभी आज के दिन ही चौदह सौ, चौदह सौ अफगानी को वहाँ पे यूएस मिलिट्री बेस में लाया गया है। तो कुल मिला के दोस्तों बताना चाहूँगा एक लाख चौबीस हज़ार जो काबुल से एक हज़ार चौबीस, एक लाख चौबीस हज़ार लोगों को अब तक काबुल से एक महीने के भीतर लाया जा, जा चुका है, जो कि अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग नेशन पे जाके वहाँ लोग, वो लोग जाके रुके हुए हैं। अगली जो खबर आ रही है, Amir condolence with US president. साथियों, कतर के जो आमिर है, आमिर शेख तमीम बिन हमद अल थानी साहब ने, डिप्टी आमिर शेख अब्दुल्ला बिन हमद अल थानी ने वहाँ पे काफ़ी अपना दुख व्यक्त किया है दोस्तों यूएस प्रेसिडेंट को, जिनका नाम है जो बाइडेन। अब दोस्तों दुख व्यक्त इसलिए किया क्योंकि दोस्तों वहाँ पे कल के दिन में काफ़ी भयंकर वहाँ पे फ्लड आया था, जिसे वहाँ पे, वहाँ पे दोस्तों कहा जाता है हुरी, हुरिकेन, जो कि काफ़ी तेज था, जिसकी वजह से दोस्तों 17 से 20 लोगों की मारे जाने की अब तक खबर आ चुकी है और काफ़ी लोगों को अभी भी ढूंढा जा रहा है, उनकी बॉडी अभी तक बरामद नहीं की गई। तो दोस्तों काफ़ी भयंकर ये हुरिकेन था जिसकी वजह से काफ़ी लोग मारे गए। इसके, इसी के लिए वहाँ के कतर के जो प्राइम मिनिस्टर हैं इसके लिए अपना दुख व्यक्त किए हैं। अगली जो खबर आ रही है, 500 age face precaution for violating COVID nineteen precaution measure. साथियों, एमओआई की तरफ से ये ट्वीट करके बताया गया है कि तो आज के दिन 24 घंटा में 508 लोगों को पकड़ा गया कोविड नाइन्टीन के बनाए गए नियमों का उल्लंघन करने के लिए, जिनमें से 407 लोग ऐसे थे जो कि मास्क नहीं पहने थे, 94 लोग ऐसे थे जो कि सेफ सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहे थे, 7 लोग ऐसे थे जो कि एहतराज एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किए थे, जो कि लॉ नंबर सत्रह उन्नीस सौ नब्बे के तहत इन्फेक्शन और डिजीज फैलाने के जुर्म में सभी को गिरफ्तार किया गया है। सभी पे कानूनी कार्रवाई होगी, वो लोग पे फाइन लगाया जाएगा, फाइन नहीं भरते हैं तो उन लोग को जेल भी जानी पड़ सकती है। अगली जो खबर आ रही है, UNHCR refugees Zakat fund to support displaced family in Afghanistan. साथियों, एक, एक दोस्तों वहाँ पे एक कंप-, एक दोस्तों वहाँ पे संस्था है बहुत बड़ा जिसका नाम है United Nation High Commissioner for Refugee. जितने भी जो भी देश में रिफ्यूजी तो दूसरे देश छोड़ के अप-, अपने देश छोड़ के दूसरे देश जाते हैं दोस्तों, उनको ये ज़कात देते हैं। तो दोस्तों 2 सितंबर को ये अनाउंसमेंट किया गया कि रिफ्यूजी ज़कात फंड जो है वो जितने भी अफगानी जो फैमिली वाले जो आ रहे हैं उन सभी को डोनेट किया जाएगा, उन सभी को सारा पैसा उन्हें दे दिया जाएगा ताकि वो लोग अपने फैमिली को या फिर फैमिली को उनको हेल्प हो सके, उनका देखभाल हो सके। तो दोस्तों ये जो ये दोस्तों ये जो गिव ज़कात ऐप है ये आप, आप डाउनलोड कर सकते हैं और यदि इसमें कोई ज़कात आप देना चाहते हैं, कुछ देना चाहते हैं तो दे भी दे सकते हैं। दोस्तों ये इसका वेबसाइट भी है, वेबसाइट पर भी जाके कर सकते हैं या फिर एप्लीकेशन भी है, गूगल प्ले स्टोर में आपको मिल जाएगा, उसको डाउनलोड करके उस पर आप अपना फंड भी उसमें डाल सकते हैं, लोगों की वहाँ पे मदद कर सकते हैं।
दोस्तों अगली खबर जो आ रही है एमओपीएच की तरफ से आ रही है। दोस्तों एमओपीएच की तरफ से मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक हेल्थ की तरफ से बताया गया है कि दोस्तों टोटल वहाँ पे 24 घंटा में एक नया केस आया है, जिनमें से निन्यानवे केस ऐसे हैं जो कि वहाँ के रहने वाले हैं और अंठावन केस ऐसे जो कि ट्रैवलर हैं। तो एमओपीएच की तरफ से बताया चौबीस घंटा में दो सौ इक्यासी लोग रिकवर हुए हैं और टोटल अब तक रिकवरी वहाँ पे दो लाख तीस हज़ार चार सौ उनहत्तर लोग उनचास लोगों को किया जा चुका है। चौबीस घंटा में चौबीस घंटा में निन्यानवे केस आया है। और दोस्तों बताना चाहूँगा आपको कि वहाँ पे अब तक अब तक वहाँ पे पैंतालीस लाख चार हज़ार पाँच सौ संतावन लोगों को वहाँ पे कोविड नाइन्टीन का वैक्सीन भी दिया जा चुका है। चौबीस घंटा में दोस्तों बताना चाहूँगा आपको वहाँ पे इकतीस सौ साठ लोगों को वैक्सीन दिया गया है। तो ये पूरी ताज़ा अपडेट थी कोविड नाइन्टीन की और कुछ खबरें थी जो कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे दोस्तों साथ शेयर कर दे ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक ले अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।